श्री नाज्जी गुरुजी गॉला कादेश, मा भगवती गॉला कादेश, राची वाले भाईरबाबा को अलग आदेश, आप सभी को आदेश, आज मैं एक बगला मुखी का मंत्र और उसका साधना विदिया आप लोगों को दूँगा, अघोर में बगला मुखी की साधना एक रात की साधना है, ठीक है, लेकिन उसकी साधना नवरात्र के समय, मुखी एक रात में सिद्ध होने वाली देवी है, लेकिन क्यूंकि आप में से बहुत लोग रोज बगला मुखी की पूजा करना चाहते हैं और बगला मुखी की साधना करना चाहता है, तो मुझे ऐसा लगा कि आप लोगों को बगला मुखी मंत्र देना चाहिए, सात्विक का मंत्र है तो आप आम जीवन में सत्रु मर्दन का मंत्र क्यों करोगे मारिया मारिये पूचे पूचे काटिये काटिये यह सब करने का जूरत नहीं दूसरा चीज कि घर में जिस तरीके के मंत्र का आप जाप करते हो घर का जो माहौल है जो इन्वार्मेंट है उसी तरीके से बिलिड़ अप होता है इसी कारण से घर में कोशिश करना चाहिए जितना स्वम्य मंत्र हो उसका प्रयोक करें भगवती देवी बगला मुखी का जो जाप है वो अगोर तांतरिक विधी से भी होता और सात्विक विधी से भी होता है और भगवती का जो मंत्र है वो काफी लिम जिसका बीज है बीज मंत्र लिम है तो अभी एक साधक ने मुझे एक मेल किया था कि लिम जो है वो मतलब किलित कर रखा महादेव ने इसे लिए रिम का यूज उता है रौ एक उसमें एड़ होता है उस पे भी मैं आपको बताता हूं कि लिम का भी आप जाप कर सकते है महादेव जी ने सारे सात्विक मंत्रों को भगवती के तो मैक्सिमम मंत्रों को किलित कर रखा है लेकिन उसका एक उन्होंने बड़ा साधारन मार्ग भी बताया है आपको उतकीलन ना आता हो आपको साभ विमोचन ना आता हो तो महादेव जी ने एक उसके लिए तीन शब् उपाये बताये है क्या उपाये बताये द platesी ग्रिहति मतलब दो और लो तो आप जैसे किसी ख़गवती का जाप करते हो तो उस खखवती के चरन न में पहले उस जाब को दे दो उसके आद उनसे वह जाप b तो इससे क्या होता है कि अगर उस मंत्र पर कीलन लगा हुआ है या उतकिलित किया हुआ है तो वह मंत्र का जो है वह हट जाएगा ठीक है इसलिए आप देखेंके नवारन मंत्र के अंतर में भी है गुईया मतलब आप जाप करते हैं माला को भगवती के चरण में सटाते हैं और उसके बाद उसको वापस अपने पास रखते हैं कि आप मैंने आपको जाप दे दिया और आप जाप वापस ले लिजेगा तो वो जो है उतकिलयन से मुक्त हो जाता है उसी तरीके से आप अगर उतकिलयन पढ़ते हैं जैसे गाइतरी का मैंने गाइतरी जब मंत्र बताया था तो मैंने बताया था कि आप उतकिलयन का मंत्र करो लेकिन गाइतरी जाप करने का भगवती को वो देना जरूरी है वो आप दे के वापस तब भी वो सिध होता है तो एक बार जब आप भगवती को दे के उनसे वापस लेते हो दो और फिर लो तो उससे वो जो भी उत्किलयन है वो कड़ जाता है दूसरा दो और लो में एक चीज़ और है कि आपका भाव भी होना चाहिए उस मंत्र को करने के लिए और उसको करने का का विधी भी होना चाहिए तो बगला मुख्य भगवती का जो मंत्र होता है एक ईक तर्वी ह्लिम है तो शुरुवाद लिम से करना चाहिए क्योंकि लिम जो है वो उग्र मंत्र नहीं है ठीक है और पूरे जीवन में उसका 96 लाग करना चाहिए, जैसे मैंने बताया था, कल्यूग में ऐसा करना चाहिए, इसके बाद भगवती का 4 अक्षर का मंत्र है 8 अक्षर का मंत्र है 19 अक्षर का मंत्र है फिर 36 अक्षर का मंत्र है अलग अलग अक्षर का मंत्र है 9 दिन आप लोग किसी भी एक मंत्र को रात्री में करते हैं 11 माला ठीक है तो वो मंत्र सिध होता है मंत्र जितना करते जाएगा उतना आपका वो बढ़ता जाएगा तो ये नौ माला इनिशल स्टेज में करिएगा और उसके बाद फिर जो है हर रोज एक माला आप करिएगा अभी जो मैं देखो पहला स्टेज ये हुआ कि आपने भगवती का पूजा किया पूजा करने का जैसे मैंने दुर्गा देवी का पूजा विदी पूरा बता रखा है तो उसमें दुर्गा मा भगवती देवी दुर्गा नमा पुष्पम समर्प्यामी जैसे बोला तो उसमें दुरुगा नाम हटाके बगला मुखी करके उसी पूजा विदी से आप रोज बगला मुखी की पूजा करोगे अगर करना है तो ठीक है बगला मुखी का जो अज मंत्र दे रहा हूँ ये यश्य और एश्वारे के लिए ?" तो इसको करने पहले चार लाग बीज मंत्र का जाप कर ले ना तो बगला जाग रुद्य हो जाएगे, अच्छा बगला मुखई बारे में एक बात और है कि बगला मुखी होती क्या है मा बगला कॉन है तो मैं आपको बता रहा हूं कि बगला लोग सोचेा, मुख्यी का एक ही मंत्र चलने लगा मारिया-मारिया काटे-ateg MA anxiety करते, माँ भग्ला मुख्यी जो है वो गलत नाम अनम वगला मुख्यी है स्तंभन ठीक है और मुखी का मतलब होता है जिससे उत्पत्ती हो जैसे ज्वाला मुखी तो ज्वाला जिसमें रती है जिससे ज्वाला निकलती है तो जिससे स्तंभन को काटती हो वो देवी स्तंबन को काटने वाली की शक्ती जिसमें हो वो वगला मुखी देवी होती है ठीक है इनको शास्त्रों में कई नाम से कई विधान से इनकी पुजा की गई है ना तो बगला मुखी का बहुत सारा रूप बहुत सारा भेद बताया गया है जो मूल भेद सबशक्ति का क्या है यह था काली तथा तारा तथा नील सरस्वती मतलब जो काली है वही तारा वही नील सरस्वती भी है भगवती बगला के बारे में बोला जाता है भगवती बगला मु और जो शैविक है उनका कहाना है कि जो रुद्र के कंट्रोल में रहती है वो ही भगला मुखी है ठीक है तो बड़ा उनका रूप है जैसे विश्णु रूपा जग मोहिनी ब्रह्म रूपा हरी प्रिया बगला परमेश्वरी ब्रह्म स्थिता ब्रह्म सरूपा ब्रह्म हना वेद वंदिता सर्व देव मही देवी सर्व गम भया पहा ब्रह्म शक्ति विश्णु शक्ति पंच वक्ता शेफिया तो शुरूवात हुआ विशनु रूपा जगंच नमुहिन नी ब्रह्म रूपा घरी प्रिया तो आप लोग सबसे पहले क्या करेंगे कि चार माखवति का जाब करेंगे वीज मंतर, हुलिम का जाब करिएगा, आपको मैंने बता दिया, अगर हुलिम किलिद भी है, देखो, एक तो कलयूक में सारे मंतर किलिद है सावर को छोड़ गे, उसके बाद भी अगर आप सावर के के बदले सात deal मन्त्र की पूझा करते हैं तो पूझा मौने आपको समझ लेना है कि ऐसे तो किलन उत्किलन का बहुत विद्या है लेकिनम जो सबसे असान विद्या है वह है दो और लो मां मां भगवति को भाव दो मंत्र दो पूजा दो और उसके बदले में उस मंत्र को आप ले लो ठीक है मां को ऐसे समर्पित कर वापस ले लो अब मंत्र सुनो जो मंत्र है जो घर में कर सकते है स्वामिय मंत्र है और इस मंत्र को करने से यश कीर्थी धन वैभव मतलब जितना क्रीमी वर्ड है सब आपके पास आ जाएगा वो मंत्र मैं आपको बताने जा रहा हूं मंत्र है श्रिम रिम आम भगवती बगले में श्रियम देही देही स्वाहा श्रिम रिम आम भगवती बगले में श्रियम देही देही स्वाहा इस मंत्र को आप जब एक आच्छरी मंत्र चार लाग कर लेंगे उसके बाद कोशिश कीज़ेगे कि नवरात्र में करनेगा सबसे बढ़िया रता उसमें भगवती की साधना और इसको रोज 11 माला कीजिएगा देगे वेद अनुसार जाएगा तो फिर सवा लाग डेड़ लाग पांच लाग जाप होता नहीं आप आप नौर्मल पूजा आपको करना है आपको भगवती को अपने घर में स्तापित करना है 11 माला भगवती बगला की पूजा को इसका 11 11 माला जाप उसके बाद इसका दशांस हवन करना ठीक है दशांस हवन करने के बाद आप सिर्फ इसमें सिर्फ हवन से काम नहीं चलता है इसमें आपको उसके बाद जो है तरपन भी करना पड़ता है तरपन क्या होता तो जल में तरपन होता है उसके लिए क्या उसमें पानी थोड़ा सा गंगा जल दे दीजेगा ठीक है और उसके बाद एक छोटे पात्र में पानी भर लीजे उसमें थोड़ा सा हल्दी डालिए शहट डालिए सक्का डालिए दूड डालिए केसा डालिए यह सब मिला करके और जैसे सूरी को अर्ग देते हैं न वैसे ही इस मंतर से आप अर्ग दीजेगा उस बरतने में शृम रिम, एम भगवति बगले में शृम देही देही, स्वॉहा तरपयामी ठीक है जब आप हवन कीजेगा तो उसमें स्वाहा लग जाएगा और अंत्र में मार्जन करना मार्जन करने का क्या मतलब होता है एक पूजा करके और भगवती का जो भे आप यंत स्थापित किजेगा जब आप पूजा कर रही यह तो चाहे तो तस्वीरिया यंत्र भी किजीगा यंत्र भी किजिगा तो ज्याद अच्छरा रहेगा तो उस यंत्र पर आप गंगा जल्द से छीट मारिएगा और बतलो कुझ ड तरीका है उसको अपनाना पड़ेगा इसमें संख्या के दृष्टी कौन से जैसे आप लोग करते हैं हवन दशांस होगा ठीक है तरपन भी दशांस होता है और जो मार्जन है वो एकांस होता है मतलब जो गूस से आप ऐसे करके छीट येगा वो एकांस होगा मतलब जितना पूझे पूझे ये सब नहीं करना चाहिए दा दा पचा पचा क्यूंकि ना आपका कोई दुश्मन है मंत्र अगर आपका एक्टिवेट हो गया तो मंत्र कहीं ना कहीं काम करेगा आपके दुश्मन नहीं है तो आपके काम करने लिगा दूसरा उग्र मंत्र बगला मुखी क के मंतर से आपको क्या लाब होगा आपको यसा और कीर्ति और धन के प्राप्ति होगी तो यह आप लोगों के लिए अच्छा है अब इसके बाद नवरात्र के आसपास में मैं आपको एक बगला मुखी साधना दूंगा जो एक रात में सिद्ध होगा और वो एक बार सिद्ध क और पारनॉर्मल इंवेस्डिकेटर वो फरीद के आप बढ़ सकते हैं मुझसे अपॉइंट्मेंट लेने के मेरा वेबसाइट है www.aghortantrahasis.xyz उस पर एक सेक्शन है अपॉइंट्मेंट उसमें जाके अपॉइंट्मेंट सीख कर सकते हैं डारेक्ट बात करने के लिए कॉ आप सभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक कीजिए आप सभी बादेश अदेश अदेश अलाक आदेश